स्वागत है आपका all India anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
दोस्तों जो बिहार में जो मानदेय बढ़ोतरी एक तरह से बताई जा रही है सरकार के द्वारा, जो वार्ता हुई, जो समझौता हुआ, उसके बारे में ये जो पत्र है वो आप लोगों तक हम पहुंचाना चाहते हैं। दोस्तों ये पत्र पे बाकायदा साइन वगैरह सब कुछ है, तो आप लोगों को मैं दिखाना चाहूँगा जो सदस्य मिलने गए थे, सहमति इन पर हुई थी, तो उसमें क्या-क्या हुआ था सरकार के साथ, वो दोस्तों पत्र आप लोगों के लिए है। और आप लोगों को अच्छा लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और नीचे जहां से दोस्तों लाइक किया जाता है वहीं से शेयर भी किया जाता है। आप लोग फेसबुक, व्हाट्सएप हर जगह वहां से शेयर भी कर सकते हैं दोस्तों, तो कर दें तो बहुत अच्छी बात है। बिहार से है और इसके बाद में आपका उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बहुत सी जगह से दोस्तों अच्छी काम की खबरें हैं इस वीडियो में। वीडियो भले ही लंबा हो जाए लेकिन हम पूरी खबर देंगे, जिसको देखना है वो देखे, अन्यथा वो छोड़ के चला जाए। तो बिहार राज्य आंगनबाड़ी संघ जो आपका संयुक्त संघर्ष समिति की प्रमुख मांगे थी, उससे संबंधित जो समझौता था वो आप लोगों तक हम पहुंचाना चाहते हैं। इसमें लिखा है आज दिनांक पंद्रह एक दो हजार उन्नीस यानी कि पंद्रह तारीख को जो समझौता हुआ था उसके अकॉर्डिंग सब कुछ ये पत्र है उसी दिन का, तो वो समझौते का पत्र आप लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं। माननीय मंत्री समाज कल्याण विभाग के कार्यक्रम कक्ष में माननीय मंत्री समाज कल्याण विभाग एवं अपर मुख्य सचिव जो आपका समाज कल्याण विभाग की उपस्थिति में बिहार राज्य आंगनबाड़ी संयुक्त संघर्ष समिति के सदस्यों एवं निदेशक आईसीडीएस निदेशालय के बीच समझौता पत्र हस्ताक्षरित किया गया। तो बिहार राज्य आंगनबाड़ी जो आपका संयुक्त संघर्ष समिति थी उसकी प्रमुख मांग जो थी बिहार सरकार द्वारा दिए जा रहे राज्य भत्ता जो वर्तमान में मानदेय का 25% यानी 750 रुपये दिया जा रहा है, उसे बढ़ा, बढ़ा दें, यानी कि उसे बढ़े हुए मानदेय जो मानदेय बढ़ा हुआ है उस वो पैंतालीस सौ उसका दोस्तों 25% का भुगतान तत्काल किया जाए। यानी कि समझ रहे हैं पच्चीस पैंतालीस सौ का पच्चीस प्रतिशत, यानी कि इस संबंध में केंद्र सरकार द्वारा दिए गए मानदेय में सेविका पैंतालीस सौ रुपये सेविका और मिनी पैंतालीस सौ सहायिका जो है पच्चीस सौ। यहाँ पे देख रहे हैं सेविकाओं का यानी कि आंगनबाड़ियों का पैंतालीस सौ है और सहायिकाओं का आपका नहीं सेविका मिनी मिनी बहनों का है तीन हज़ार पाँच सौ, सहायिका बहनों का है ढाई हज़ार यानी कि दो हज़ार पाँच सौ। उसके अनुरूप जो पच्चीस प्रतिशत जो राज्य भत्ता होता है, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको, उसके प्रतिशत जो आपका पच्चीस प्रतिशत राज्य भत्ता होता है क्रमशः एक हज़ार दो सौ पच्चीस, आठ सौ पचहत्तर और पाँच सौ पैंसठ, ये सभी बहनों के आंगनबाड़ी, ये मिनी और ये आपके सहायिका बहनों के यथाशीघ्र भुगतान का आश्वासन दिया गया है। आश्वासन देख रहे हैं, आश्वासन दिया गया यानी कि हम इसका भुगतान करेंगे, ऐसा सरकार ने कहा है, ठीक है। और आपको मैं ये भी बताना चाह, चाहता हूँ कि पच्चीस प्रतिशत ही बताया मैंने उस दिन, लेकिन आप लोगों को, बहुत से लोगों को समझ नहीं आ रहा था। आज वही हकीकत पत्र आई सामने तो खुल के आ गई। सोशल मीडिया में क्या चीज़ें घूम रही थी, ये मैंने बताया था एक हज़ार एक सौ पच्चीस बहनों होगा पच्चीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत निकाल रहे थे वहाँ पे व्हाट्सएप के जरिए, ऐसी ऐसी गुमराही फैलाई जा रही थी। पचास प्रतिशत, पचास प्रतिशत दो हज़ार दो सौ पचास कर रहे थे, जबकि देख लीजिए एक हज़ार एक सौ पच्चीस जो मैंने बताया था कि इतना होना चाहिए, वही दोस्तों सामने हुआ। आप यकीन जो जिसको करना है वो करेगा, जिसको नहीं करना है वो नहीं करेगा, वो जा सकता है।
दूसरा पॉइंट देखिए, उनकी जो दूसरी मांग थी राज्य भत्ता की राशि को 25% से बढ़ाकर 50% किया जाए। वो राज्य भत्ता, राज्य भत्ता अलग चीजें होती है। मानदेय आपका एक हजार एक सौ पच्चीस ही सरकार आंगनबाड़ियों को समझो एक तरह से वहां पे बढ़ाने वाली है, उस पर भी आश्वासन सरकार ने दिया है, अभी बढ़ा नहीं दिया है, ये भी आप याद रखना दोस्तों, क्योंकि झूठ से कहीं लाख गुना अच्छा आप सच बोल दें, लोगों को पसंद आए या ना आए, चंद लोगों को आए, भले ही चार लोगों को पसंद आए, लेकिन वो चार लोगों को कम से कम पसंद तो आएगा, वो तुम्हारे ज़्यादा अच्छे होंगे उन झूठे लोगों से। तो आपको बताना चाहूँगा इस संबंध में राज्य भत्ता की राशि 25% से बढ़ाकर 50% करने के क्रम में समुचित जो अग्रेतर कार्रवाई की जाएगी। इसके आलोक में बिहार राज्य आंगनबाड़ी संयुक्त संघर्ष समिति के द्वारा आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के हड़ताल को तोड़ने की भी कोशिश की गई। दोस्तों ये भी बताया जा रहा है उनकी को ये भी सब किया गया, लेकिन ठीक है ये सब हुआ है। अगर ये देती है सरकार तो एक हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये मात्र मिलेंगे डेढ़ महीने की मेहनत में। अगर बहनों के लिए ये अपना अच्छा है तो कोई बात नहीं है, जो उनको है, हक है उनको लेना चाहती है वो ले लिया तो कोई बात नहीं है। अगर उनको मिल जाए, ये भी समय पर मिल जाए तब भी बहुत बड़ी बात है। और क्योंकि कहने और करने में दोस्तों बहुत फ़र्क होता है, आप सब लोग जानते हो। तो आगे चलते हैं दोस्तों अन्य खबरों की ओर, जैसा कि मैंने बताया था ये पत्र शायद आपने कल की जो हमारी न्यूज़ थी उसमें शायद थोड़ा देखा होगा राजस्थान सरकार से, ये उस पर उतना हम बहस नहीं कर पाए थे जितना दोस्तों आज खुलकर आपके हम बता देंगे आपको। 18 तारीख को बड़ा निर्णय है राजस्थान सरकार में दोस्तों। सरकार ने मांगा है एक तरह से सभी जो संविदा कर्मी है इनकी सबकी सूची मांगी गई है, कितने लोग क्या हो सकता है आपको जल्द से जल्द कुछ बड़ा वहां पे कदम उठाने जा रहे हो राजस्थान में। क्यों? क्योंकि देख रहे हैं आप लोग इधर उधर इतना सब कुछ हो रहा है, तो सरकारें पहले से अगर सचेत हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे आपको हम बताते हैं दोस्तों जल्दी जल्दी में, समस्त संविदा कर्मियों के संबंध में सूचना भिजवाने के लिए बाबत महोदय, तो ये सब किया गया कि राज्यों में सूची मांगी गई गई है सभी से, संविदा कर्मी हो सब कुछ इनकी सूची दी जाए। उसमें दोस्तों आंगनबाड़ी के भी हमारी बहनें वो भी शामिल है, पेंशनर्स वगैरह सब कोई शामिल है। यहाँ पे देख लीजिए संविदा कर्मियों आपका ये यहाँ पैरा टीचर उर्दू टीचर ये सभी यहाँ पे देख सकते हैं। आंगनबाड़ी कर्मियों यहाँ पे आप देख सकते हैं, और, और ये सब चीज़ें इनको आप समझिए चीज़ों को। और इसके लिए सरकार ने मांगा है वहाँ से एक तरह से इनका ब्यौरा, कितने लोग ऐसे हैं जो संविदा कर्मी हैं और आंगनबाड़ी हैं, सभी लोगों की सूची मांगी है। हो सकता है आप लोगों के लिए जल्द से जल्द सरकार कुछ करने जा रही हो। तो ये एक बड़ा एक तरह से, और ये भी जल्द से जल्द सरकार कह रही है। इस संलग्न पत्र में 10 दिन की अवधि में दोस्तों ये सब कुछ करना है, संविदा कर्मियों की सबकी सूची देनी है, 10 दिन में वहाँ पे मांगी गई है। तो आ, आपका ये 18 तारीख को मांगा गया है तो 28 तारीख यानी कि जनवरी में ही सब कुछ हो जाएगा, मांग लिया जाएगा। देखते हैं भाई चुनाव के पहले सरकार वहाँ पे क्या तोहफा लाने वाली है, कुछ देगी क्या। तो अगर देती है राजस्थान में तो बहनों आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ होगी एक तरह से। और ये जो पत्र है ये आपको फेसबुक पेज पे अपने मिल जाएगा, जो लोग चाहते हैं वो लोग वहाँ से अपना डाउनलोड कर सकते हैं। फेसबुक पेज पर आप लिखिए all India anganwadi news और आपका पेज खुल जाएगा। बाकायदा जो चैनल का लोगो है ऑल इंडिया का वही वहाँ भी लगा हुआ है, और इंग्लिश में लिखना all India anganwadi news और आराम से खुल जाएगा।
तो दोस्तों ये आपको मैंने दिखाया था, वो आपके काम का था। और आपको दोस्तों हम एक व्हाट्सएप कुछ ग्रुप के जरिए दोस्तों कुछ चीज़ें आपको हम बताते हैं। लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती है, कोशिश करने वालों की दोस्तों कभी हार नहीं होती है। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती है दीवारों पर सौ बार दोस्तों फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना दोस्तों अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती है दोस्तों, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है। डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है दोस्तों, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहज मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगना उत्साह है दोस्तों इसी हैरानी में। मुट्ठी उसी की दोस्तों खाली रह हर बार नहीं होती है, कोशिश करने वालों की दोस्तों कभी हार नहीं होती है। गोताखोर भी जाते हैं, बार बार डुबकियां लगाते हैं, लेकिन हर बार उनकी मुट्ठी दोस्तों खाली भले ही रहे, लेकिन हर बार नहीं रहेगी, यानी कि एक बार तो जरूर मुट्ठी भर के लाएंगे वो। तो ये समझ लीजिए, असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई है देखो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती दोस्तों, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। मुझे अच्छे लगी लाइनें, इसीलिए आप लोगों तक मैं पहुंचाना चाहता था। और ये देखिए, ये है लखनऊ के इको गार्डन में शिक्षा मित्रों का प्रदर्शन। देख रहे हैं भीड़ को, इसे कहते हैं एकता, एकजुटता। यहाँ पे आपको बाकायदा दिखाई दे रही है। कारण आपको सभी को पता है, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि हाल ही में अपने जो संगठन है सभी लोग करने वाले हैं, तो मैं नहीं चाहता उनकी अखंडता टूटे, एकता टूटे, उन पर सवाल लोग खड़े करें। मैं तो चाहता हूँ सब लोग मिलकर उनका साथ दें। अगर साथ नहीं देंगे तो फिर विकास कैसे होगा? सरकारें ही कहती सबका साथ सबका विकास, लेकिन वो साथ तो ले लेती हैं फिर विकास नहीं कर पाती हैं। यहाँ पे आप लोग तो ज़मीनी स्तर पे हो ना, तो आप लोग अगर साथ लेते हो तो फिर विकास तो भी दिखना चाहिए। यानी कि जो कदम उठाने जा रहे हैं उसमें सफलता आपको हंड्रेड परसेंट मिलनी चाहिए। देख रहे शिक्षा मित्रों की भीड़, जरा जूम करके आपको हम दिखाते हैं, आप लोग जिधर अंदाजा लगाएंगे जितनी दूर वहां तक भीड़ आपको दिखेगी दोस्तों। जिसे कहते हैं एकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बटे हुए नहीं है वो लोग। सौ लोग इनकी तरफ जा रहे हैं, सौ लोग वो लेकर जा रहे हैं, दो सौ लोग वो जा रहे हैं। समझ रहे हैं चीज़ों को? हर इंसान एक बार एक जगह जा रहा है, बस यही इनकी एकता है। और इनकी एकता जरूर रंग लाएगी, आप देखना। 18 जनवरी से सभी आंगनबाड़ी, उत्तर प्रदेश के लिए खास बात, 18 जनवरी से सभी आंगनबाड़ी एवं सहायिका जो है 4 फरवरी 2019 तक हाथों में काली पट्टी बांधकर केंद्रों पर कार्य करते हुए आप लोग फोटो भेजें। ऐसा व्हाट्सएप ग्रुप में दोस्तों मैसेज डाले जा रहे हैं। चाहे टीकाकरण हो, चाहे पोषाहार वितरण हो, हर जगह की फोटो भेजो, शासन को भेजना है। आप लोगों की लड़ाई का दूसरा चरण है, वो भाइयों का कहना है। तीसरा चरण 5 फरवरी से काम बंद जो आपका और कलम बंद अनिश्चितकालीन विकास जो भवन रायबरेली में दोस्तों होगा, तो वो भी दोस्तों बहुत ज़रूरी है। जो भी चरण ये करे गए हैं उन पर दोस्तों बखूबी अगर पालन किया जाएगा तभी हो सकता है सफलता मिले। 11 फरवरी से सरकार अपना वादा नहीं पूरा करती है तो प्रदेश मुख्यालय पर अनिश्चितकालीन के लिए धरना प्रदर्शन किया जाएगा। 8 फरवरी से विधानसभा का बजट होना है, इसीलिए अंतिम लड़ाई पूरे ताकत के साथ लड़े।
तभी दोस्तों कामयाबी मिलेगी। आप लोग काली पट्टी बांधकर जरा फोटो भेजें जिससे शासन को भेजा जाए। दो चार आंगनबाड़ी एक जगह होकर भी फोटो भेजें। तो दोस्तों अब ऐसे ही दोस्तों खबरें डाली गई व्हाट्सएप में, कुछ बहनों की फोटो भी आई, वो भी आपको दोस्तों हम दिखाएंगे। ये देखिए हमारी बहन केंद्रों पर संचालन कर रही हैं और काली पट्टी बांधकर सरकार का विरोध कर रही हैं। क्यों? क्योंकि सात जून को मुख्यमंत्री जी ने उत्तर प्रदेश में कहा था दस हजार मानदेय आपका हो कर दिया है और समझौता वगैरह अच्छे से किया। और एक संगठन के द्वारा आंगनबाड़ी जो आपका गीतांजलि मौर्य का संगठन है उनके द्वारा वार्ता भी हुई। बाद में सरकार अपने वादे से मुकर रही है, अभी तक जो है लागू नहीं किया है शासनादेश। तो इसी बात पे बहनें ये सब कर रही हैं। और ये देखिए, ये उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर से दोस्तों ये जागरण वालों के द्वारा ये चीज़ें निकाली गई थी, तो वो आप तक मैं कुछ पहुंचाना चाहता हूं। कुपोषण से निपटने के लिए ग्राम प्रधानों से मांगा गया दोस्तों सहयोग, तो ये भी दोस्तों एक बड़ी बात है, आपको मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं पोषण अभियान को लेकर शुक्रवार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने रामलीला मैदान में कार्यशाला का आयोजन किया है। आइए दिखाते और दोस्तों अगली खबर आप तक मैं पहुंचा दूं, वो ज्यादा जरूरी है। बिहार के जमुई से दोस्तों ये खबर है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बोली है बाल गणना में ना लगाएं ड्यूटी। यानी कि आपको बताना चाहूंगा अभी चुनाव आने वाले हैं और ये बिहार से दोस्तों बहनों की आवाज है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने बाल गणना में ड्यूटी नहीं लगाने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि बाल विकास परियोजना अधिकारी विकास नगर ने 25 अगस्त को जारी आदेश में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को बाल गणना कार्यक्रम में शिक्षकों को सहयोग देने के निर्देश दिए हैं, लेकिन इस गणना में जुड़े सभी काम आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से कराए जा रहे हैं। गुरुवार को खंड जो शिक्षा अधिकारी हैं वीपी सिंह को सौंपे ज्ञापन में उन्होंने कहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बाल गणना में शिक्षकों को हर संभव सहयोग दे रही हैं, लेकिन शिक्षक सभी रिकॉर्ड, अभिलेख और रजिस्टर भरवाने का काम खुद करने की बजाय आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से करवा रहे हैं। ये आप देख रहे हैं, एक तरफ वहां के जिलाधिकारी हो या कोई भी हो, वो लोग कहते हैं कि आप सहयोग करें जो है शिक्षकों का बाल गणना में, लेकिन वहीं कोर्ट कहता है कि शिक्षक वहां मांग करते हैं कि हम कुछ काम नहीं करेंगे, हम सिर्फ पढ़ाएंगे, ये काम हम मेरे बस का नहीं, हम नहीं करेंगे, ये हमारी हर जगह ड्यूटी नहीं चाहिए। तो वहां सर उनको कोर्ट फैसला देता है कि जइए आप मुक्त हैं, यहाँ ये ये होता है, सब कुछ खिचड़ी चलती है, लेकिन सरकार कोई ठोस कदम नहीं। ये देखिए उत्तराखंड के विकास नगर से मैंने कहा था बहुत सी जगह से खबरें हैं। अब उत्तराखंड वाले जो लोग देख रहे हैं उन्हीं तक खबरें पहुंचेंगी। अगर आप देख रहे हैं तो मुझे कमेंट करिए, बहुत अच्छी बात है, अन्यथा नहीं देख रहे हैं तो इससे ये अंदाजा लग जाएगा कि कोई भी उत्तराखंड का ये वीडियो नहीं देख रहा था लास्ट तक, और फिर मुझे गलतियां मत देना। अगर देख रहे हो तो मुझे कमेंट करिए तो बहुत खुशी की बात होगी। बयालीस आंगनबाड़ी भवन का कार्य अधूरा है, होगी दोस्तों कार्रवाई। एक सप्ताह के अंदर आंगनबाड़ी केंद्र भवनों का निर्माण कार्य पूर्ण नहीं करने वाले संबंधित निर्माण कार्य के लाभुक समिति के अध्यक्ष, सचिव तथा मजदूर मेट में आपको बता दूं विरुद्ध जो आपका विरुद्ध है सात नवंबर के बाद आपका एफआईआर दर्ज करवाई की जाएगी दोस्तों। देवरी वीडियो जो है केडी द्विवेदी ने दोस्तों मंगलवार को कर्मियों के साथ बैठक में ये बातें दोस्तों वहां पे कही थी। तो आगे चलते हैं, जो मेन खबर है आपको मैं एक और बताना चाहूंगा दोस्तों, भर्ती को लेकर भी मैं थोड़े अपडेट आपको दे दूं। क्यों? क्योंकि मैं जानता हूं जिन जिन कुछ मैंने बताया था आपको एक चैनल के बारे में, तो उनके वीडियो नहीं आ पा रहे हैं मार्केट में, अगर तो मैं सोच रहा हूँ मैं ही आप लोगों तक पहुँचाता फिरूँ, क्योंकि हो सकता है आपका कोई इससे लाभ मिल सके। तो यूपी पुलिस, जी, जी हाँ दोस्तों, अभी पुलिस की भर्ती आपने देखी, कुछ समय पहले भी एग्जाम हुए थे, कुछ भर्तियाँ कराई गई थी, उसके बाद में दोबारा फिर भर्तियाँ आई थी, उसकी अभी प्रक्रिया चल ही रही है, यानी कि उसका अभी एग्जाम नहीं हुआ, अभी उसका एग्जाम होगा जल्दी, जनवरी फरवरी जब भी करा दे सरकार, फरवरी वगैरह में या कभी भी, तो उसका एग्जाम के लिए दोस्तों चल रही प्रक्रिया। तीसरी बार फिर से भर्ती आ गई है उत्तर प्रदेश में पुलिस की, या समझ रहे हैं आप, तीसरी बार भर्ती आई है ये, तो भर्तियां तो खूब आई हैं, आप लोग जा, जान रहे हैं, आई है, अच्छी बात है, सरकार इनको टाइम पर समय पर पूर्णतः करवा दे, पदोन्नति पर लगा दे लोगों को, लोगों को रोजगार मिले तो उसके बराबर कुछ नहीं, बहुत खुशी की बात होगी। लेकिन अगर ये सब प्रक्रियाएं नहीं चल पाई और सिर्फ और सिर्फ ये सिर्फ चुनाव को देखते हुए हुआ तो दोस्तों ये गलत है। आपको मैं बताना चाहूँगा, फिर भी मैं इसका सम्मान करता हूँ क्योंकि भर्ती आई है, बहुत अच्छी बात, विज्ञापन तो आया, लोग फॉर्म डालेंगे और उम्मीद यही करेंगे कि इस पर जल्द से जल्द भर्तियाँ हो जाएं। ये देखिए आपका मैं आपको मैं इसके बारे में दोस्तों पूर्ण पूर्णतया बता दूं, जो आपका जेल वार्डन है और अदर पोस्ट के लिए दोस्तों यूपी पुलिस में भर्तियां आई हैं, कितनी आई हैं सब कुछ दोस्तों मैं जल्दी जल्दी में बताता हूं, आगे फिर अन्य जानकारी आपको बता रहा हूं। यूपीपी दोस्तों उसके लिए आई, फायरमैन है, जेल वार्डन है और हॉर्स राइडर है, ये सभी दोस्तों इन पदों पदों पर काफ़ी दोस्तों भर्तियां हैं। भर्तियों की संख्या आपको मैं बता दूं 5419 भर्तियां हैं, जो कि दोस्तों काफ़ी हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं दो दो सौ सौ भर्तियां तक निकलती हैं, वहाँ भी लोग अपनी फॉर्म डालते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों 5419 काफ़ी पद हैं और अभी चालीस चालीस बयालीस बयालीस हज़ार में दोस्तों भर्तियाँ हुई हैं, वो भी एक सुनहरा मौका था जी। और तो दो बार भर्तियाँ हो ही चुकी हैं, तो इसीलिए ये भी दोस्तों अगर आप डालना चाहते हैं फॉर्म तो डाल सकते हैं। यहाँ पे डेट आपको हम बता देते हैं, नोटिफिकेशन इशू किया गया है दोस्तों तीस नौ दो हज़ार अट्ठारह को, एप्लीकेशन स्टार्ट जो है अट्ठारह एक दो हज़ार उन्नीस, यानी कि कल कल दोस्तों कल से ही दोस्तों फॉर्म जो है भरने शुरू हो गए हैं। इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूं, आप लोग चाहें तो भर सकते हैं। लास्ट डेट इसकी है नौ तारीख दूसरा महीना, यानी कि नौ फरवरी तक दोस्तों फॉर्म भरे जा सकेंगे। और फीस जो है फॉर्म भरने की चार सौ रुपये, जो मुझे नहीं देनी है, ये आप याद रखना। जहाँ फॉर्म भरवाने जाएंगे कैफ़े पे, वहीं दोस्तों फिर फीस आपकी काट के पेमेंट वगैरह जमा होती है, सरकार को जाती है, तो वो सब होगा, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। एज लिमिट की अगर हम बात करें उम्र, तो 18 से 25 साल उम्र मांगी गई है। 18 से 25 साल के जो लोग हैं वो लोग फॉर्म भर सकते हैं अपना। और 18 से 22 साल भी दोस्तों एज लिमिट है, और ये मेल के लिए है और फीमेल के लिए 18 से 25 है। आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। जो अपने भाई लोग हैं 18 से 22 लड़के फॉर्म भर सकते हैं। आपके घर में अगर कोई हो तो उसके लिए अच्छा मौका है, आप लोग फॉर्म डलवा सकते हैं। उत्तर प्रदेश से हैं खबरें, ये आपको बताना चाहूँगा। जेल वार्डन और फायरमैन और constable, horse rider, horse rider और फायरमैन की दोस्तों फीमेल की वैकेंसी नहीं है, आप लोग याद रखना। और जेल वार्डन जो है उसमें मेल और फीमेल दोनों लोगों की वैकेंसी है। हमारे मेल की है तीन हज़ार बारह यानी कि पुरुषों की, और महिलाओं की है छः सौ छब्बीस जो है तो आप लोग कर सकते हैं। और योग्यता जो चाहिए, एलिजिबिलिटी जिसको बोलते हैं, वो आपकी टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट अगर आप हैं तो आप इसको डाल सकते हैं। अगर इंटर तक या उसके समकक्ष कोई परीक्षा उत्तीर्ण की है तो दोस्तों आप फॉर्म डाल सकते हैं। हाइट वही आपका सब कुछ मांगा गया है एक सौ अड़सठ और एक सौ साठ दोस्तों, ये सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। साठ और एक सौ साठ है हाइट, फायरमैन, कांस्टेबल और हॉर्स राइडर के लिए एक सौ अड़सठ मांगी गई है दोस्तों उसके लिए। तो अच्छा मौका है, क्यों? क्योंकि एक सौ साठ भी लोगों की हो सकती है आराम से, तो वहाँ पे दोस्तों फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी एक बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका, सतहत्तर से बयासी ही दोस्तों मांगा गया आपका चेस्ट वगैरह, ये भी चीज़ें आप याद रखना, एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर ऑफ, और ये सब, ये इन चीज़ों को दोस्तों हाइट भी कम मांगे गए, आप लोग इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो आप, आपको मैं अगली ओर ले चल रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं आपकी जर्नल ओबीसी कहाँ कितनी वैकेंसियाँ, वो भी आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। और इसके लिए दोस्तों आप सीधा सरकारी रिजल्ट पे जाएँ, कुछ चीज़ें कहने की ज़रूरत ही नहीं, आप लोग खुद ही अपडेट हो जाएँ तो ज़्यादा अच्छा। मैं आप लोगों को जागरूक कर रहा हूँ, ना कि आप लोगों को बाकी के लोगों की तरह यहाँ पे सिर्फ वीडियो ही दिखा रहा हूँ। तो आप सरकारी रिजल्ट डालें, वहाँ पे जाएँ, सभी वैकेंसियाँ मिलती रहेंगी, अन्यथा आपको वो अच्छा नहीं लगता तो कोई बात नहीं। ये देखिए, ये भी हम आपको अपलोड कर देंगे, अच्छी बात है, आपके ऑल इंडिया पर ही दोस्तों अपलोड कर देंगे। ये देखिए पदों की संख्या, पिछड़ा वर्ग, अपनी जाति वगैरह में कितनी क्या है, सब कुछ, ये सब कुछ हम वहाँ पे अपलोड कर देंगे, आप वहाँ पे देख सकते हैं। दूसरा जो है, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, इसमें जितनी भी जानकारियाँ थी क्या वो आपके काम की थी, आप मुझे ज़रूर बताएं दोस्तों, क्योंकि हम बहुत मेहनत करते हैं आप लोगों को जागरूक करने के लिए, आप लोगों तक हर एक खबर पहुंचाने के लिए सही सही दोस्तों। बिहार से भी दोस्तों ये पत्र मैंने आपको दिया, तो वो दोस्तों कैसा लगा आपको समझौता, वो पत्र आप तक हम पहुँचा सके दोस्तों। और धन्यवाद, वीडियो आपने देखा।